रिलेशनशिप के दौरान औरत का डिस्चार्ज होना क्यों ज़रूरी है और क्या औरत के डिस्चार्ज होने पर अंडे भी निकलते हैं? क्यों रिलेशनशिप के दौरान औरत को डिस्चार्ज करना एक बहुत ज़रूरी लेकिन बहुत मुश्किल काम है? ज़्यादातर औरतें रिलेशनशिप के दौरान क्यों डिस्चार्ज नहीं होती है और क्यों औरत के डिस्चार्ज को समझना मर्दों के लिए बहुत ज़रूरी है? आपके सामने इस टाइम कुछ ऐसे सवाल है जो आजकल बहुत से शादीशुदा जोड़े भी, यानी ये बातें हर दूसरे मर्द और औरत को पता ही नहीं होती हैं। और अगर आपको इन चीज़ों का पता नहीं होगा तो आगे चलकर आपके लिए रिलेशनशिप के दौरान इनकी वजह से शर्मिंदगी से के साथ साथ बहुत सारे मसले भी होते हैं और pregnancy भी नहीं होती है। मिसाल के तौर पर बहुत से लोग ये समझते हैं कि रिलेशनशिप के दौरान बीवी को पहले डिस्चार्ज होना चाहिए, जबकि हकीकत ये है कि मर्द खुद भी पहले डिस्चार्ज हो जाता है। और ये भी समझा जाता है कि रिलेशनशिप के दौरान हस्बैंड वाइफ दोनों का एक साथ डिस्चार्ज होना ज़रूरी है, लेकिन हकीकत ये है कि ये सब बातें सिर्फ एक रोमांटिक कॉन्सेप्ट है। इन गलत चीज़ों का हम रिलेशनशिप के दौरान आपको फ़ायदा तो नहीं, लेकिन उल्टा नुकसान हो जाता है और इसका जल्दी गर्भ ठहरने से भी कोई ताल्लुक नहीं होता। इसी तरह बहुत से लोग आज भी ये समझते हैं कि रिलेशनशिप के दौरान सिर्फ हस्बैंड के डिस्चार्ज होने से ही pregnancy हो जाती है और ये भी एक बड़ा बड़ी गलतफहमी है। हकीकत ये है कि pregnancy ke liye मर्द के स्पर्म जो यहाँ निकलते हैं और महिला के अंडे जो यहाँ से निकलते हैं, इन दोनों का एक टाइम पर एक साथ मिलना ज़रूरी होता है, ना कि सिर्फ रिलेशनशिप के दौरान हस्बैंड के स्पर्म का निकलना। और इसी तरह ये सब अहम सवाल भी आपके दिमाग में आते हैं, लेकिन आप में से अक्सर लोग शर्म की वजह से किसी से भी नहीं पूछते। आपकी मुश्किल आसान हो जाए इसलिए एक एक सवाल का जवाब जवाब आज आपको इस वीडियो के एंड तक आसान अल्फाज में समझ आ जाएगा। वीडियो के दरमियान मैं दो बहुत ही इम्पोर्टेंट बातें बताने वाली हूँ जिसकी जानकारी हर मर्द और महिला को ज़रूरी होना चाहिए। ये सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि जब महिला रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज होती है, क्या उस वक्त औरत के अंदर से भी अंडे निकलते हैं? इससे समझने के लिए पहले ये समझ ले कि क्या एक रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज महिला होती भी है या नहीं। तो बिल्कुल उसी तरह जैसे एक हस्बैंड रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज होता है और मर्द के अंदर, तो क्या औरत भी डिस्चार्ज होती है और इसका क्या फ़ायदा और क्या मकसद हो मकसद हो सकता है? देखिए, रिसर्च के मुताबिक ये साबित हो चुका है कि हस्बैंड और महिला रिलेशनशिप के दौरान 20 से पचपन प्रतिशत डिस्चार्ज हो जाती है। तो पहली चीज़ हमने ये समझ ली कि महिला 55% डिस्चार्ज होती है। तो अब रिलेशनशिप के दौरान औरत के डिस्चार्ज होने पर क्या अंडे भी निकलते हैं? तो इसका जवाब ये है कि औरत के डिस्चार्ज होने पर कोई अंडा नहीं निकलता है। औरत के अंदर से अंडा पूरे महीने में सिर्फ एक ही दफ़ा निकलता है। तो औरत के डिस्चार्ज होने का अंडा निकलने से कोई भी रिलेशन नहीं होता है। देखिए, बहुत सी महिला रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज ही नहीं होती है, लेकिन फिर भी उन्हें pregnancy रुक जाती है। तो यहाँ दूसरी चीज़ भी क्लियर हो गई कि रिलेशनशिप के दौरान औरत का डिस्चार्ज होना pregnancy के लिए ज़रूरी नहीं होता। लेकिन यहाँ दो बड़ी बड़ी वजह ऐसी भी है जिसके लिए औरत को रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज होना ज़रूरी है। पहली ये कि औरत जब रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज होती है तो उसके अंदर यहाँ बच्चेदानी के मसल कुछ इस तरह से खिंचाव में आ जाते हैं, जिस बच्चेदानी के अंदर मर्द के स्पर्म को खींचने की ताकत बढ़ जाती है और इस तरह pregnancy ठहरने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। महिला का रिलेशनशिप के दौरान डिस्चार्ज होना का एक और फ़ायदा ये है कि औरत के बॉडी में से केमिकल्स या हार्मोन्स निकलते हैं, जिससे ना सिर्फ अच्छी नींद आती है बल्कि ये pregnancy के लिए भी बच्चेदानी के अंदर सूटेबल माहौल बनाते हैं। देखिए, अगर रिलेशनशिप के दौरान हस्बैंड के स्पर्म कमज़ोर हो गए और तादाद भी कम हो तो इस दौरान सिर्फ औरत डिस्चार्ज हो तो क्या औरत के इस डिस्चार्ज से pregnancy हो सकती है? और औरत के इस डिस्चार्ज के अंदर क्या होता है? जैसा कि आप सबको पता है कि मर्द के डिस्चार्ज के अंदर स्पर्म होते हैं, तो अब सवाल ये है कि औरत के डिस्चार्ज के अंदर क्या होता है। तो देखिए, वो पॉइंट जो हमने आपने ध्यान से समझना है। औरत के प्राइवेट पार्ट से कुछ इस तरह से दिखाया गया है। देखिए, यहाँ पे दो ओपनिंग होती है, एक यहाँ एक बड़ा एरिया होता है जिसे वेजाइना कहते हैं, जहाँ से रिलेशन बनाया जाता है या फिर माहवारी का ब्लड आता है, और इसके ऊपर एक छोटा सा एरिया होता है जिसे यूरिथ्रल ओपनिंग कहते हैं, जो कि यूरिन की नाली की सुलह होती है। अब यहाँ नीचे वाले एरिया में वजाइना के साथ दो ग्लैंड्स या होते हैं जिन्हें बैथुलिन ग्लैंड्स बोला जाता है। इनका काम ये होता है कि इनसे ऐसा लिक्विड निकलता है जो वेजाइना के अंदर से स्वेट या गीला रखता है, और ये रिलेशनशिप के दौरान हस्बैंड वाइफ दोनों को बहुत हेल्प करता है। रिलेशन के प्रोसेस, रिलेशनशिप के प्रोसेस को ठीक और कामयाब बनाने के लिए अब देखिए ये सब चीज़ें आपके सामने हैं।
यहाँ पहले ये समझना ज़रूरी है कि औरत के डिस्चार्ज होने पर औरत का डिस्चार्ज या पानी कहाँ से बाहर निकलता है। तो देखिए, ये जो दो ग्लैंड्स है अभी मैंने आपको बताया, यहाँ ये डिस्चार्ज बाहर नहीं निकलता है और ना ही यहाँ वेजाइना से निकलता है, बल्कि औरत का डिस्चार्ज यहाँ ऊपर इस यूरिथ्रल ओपनिंग वाले हिस्से से निकलता है और यहाँ से जो डिस्चार्ज आता है वो बिल्कुल मर्द के स्पर्म की तरह ही होता है और गाढ़ा होता है। अब रिसर्च ने जब औरत के इस लिक्विड का टेस्ट किया तो ये पता चला कि उसके अंदर क्या होता है। बिल्कुल उसी तरह जैसे मर्दों का स्पर्म एनालिसिस या स्पर्म टेस्ट किया जाता है, तो उसमें देखा गया कि औरत का इस डिस्चार्ज का यानी जो गाढ़ा डिस्चार्ज है के अंदर दो बहुत ही काम की चीज होती है। पहली होती है पीएसए और दूसरी है फ्रुक्टोज। और हैरतअंगेज तौर पर ये दोनों चीजें मर्द के अंदर भी होती है। पीएसए एक ऐसा एंजाइम होता है जो मर्द के स्पर्म में भी होता है और ये पीएसए मर्द के स्पर्म को आगे तैरने के लिए मदद करता है। और दूसरी चीज जो औरत डिस्चार्ज में देखी गई वो है फ्रुक्टोज। फ्रुक्टोज भी मर्द के स्पर्म में होते हैं और ये मर्द के स्पर्म को एनर्जी या ताकत देते हैं। यानी रिलेशनशिप के दौरान औरत अगर डिस्चार्ज होगी तो उसके लिक्विड के अंदर मौजूद ये दोनों चीजें मर्द के स्पर्म के लिए मदद करते हैं। और इस तरह अगर आप प्रेग्नेंट होने की कोशिश कर रहे हैं तो औरत का डिस्चार्ज होना आपके लिए कुछ हद तक आसानियां पैदा कर सकती है। एक और ज़रूरी बात यह है कि यहाँ बहुत से मर्दों में ये गलतफहमी भी पाई जाती है कि रिलेशनशिप के दौरान जितनी ज़्यादा बार औरत डिस्चार्ज होगी उतना ज़्यादा चांस बढ़ जाता है pregnancy का, लेकिन ये सोच भी गलत है। देखिए, pregnancy pregnancy में स्पर्म और एग के मिलने से ही होती है। इसका औरत के डिस्चार्ज होने से, डिस्चार्ज होने की फ्रीक्वेंसी से कोई ताल्लुक नहीं होता है। इसे आसान अल्फाज में ऐसे समझ ले कि ovulation के बगैर pregnancy नहीं हो सकती, चाहे औरत डिस्चार्ज हो या ना हो। और इसी तरह मर्द के स्पर्म तभी pregnancy ठहरा पाएंगे जब औरत का अंदर ovulation होगा, यानी अंडा निकलेगा। इसके साथ बहुत सी महिला में एक गलतफहमी ये भी मौजूद है कि अगर औरत के पीरियड्स रेगुलर है तो समझा जाता है कि pregnancy भी आराम से हो जाती है, लेकिन हकीकत में ये कि पीरियड्स रेगुलर होना बेशक ज़रूरी होता है, पर उसके बावजूद भी मेडिकल या हार्मोनल इश्यूज होते हैं जो pregnancy में रुकावट डाल देते हैं। देखिए, मर्द और महिला मर्द और महिला रिलेशनशिप के दौरान 10 से ज़्यादा गलतियां करती है और ये गलतियां से आपको बचना है।